Asia, Africa, Europe, South America, North America, Australia, Antarctica.
Pakistan का Capital कहाँ है? श्रीलंका का कैपिटल कहाँ है?
Colombo,
Germany का कैपिटल कहाँ है?
Sri Lanka, Bangladesh, China, Maldives.
Berlin. मान निकाल सकती है? चलो निकालो तो। हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त स्वागत करता हूं SAH CLASSES के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्त, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस छोटी सी बच्ची से, जो कि इससे कुछ इंटरव्यू लेते हैं और इसके से, इससे कुछ सवाल पूछते हैं जो कि इसके हिसाब से, इसके उम्र के हिसाब से अनएक्सपेक्टेड है। तो चलिए एक एक करके सारे सवाल इससे पूछते हैं और इसी से इसका इंट्रोडक्शन लेते हैं। सबसे पहले, what is your name,
My name is Barsha Sah.
where do you live,
I live in Deoghar,
you live in Deoghar. इसके लिए हम कुछ क्वेश्चन रेडी करके रखे हैं जो कि इसको इसके लिए अनसीन है, इसका लिए देखा ये देखी नहीं हुई है। तो एक एक करके सारे क्वेश्चन को इससे पूछते हैं और इसका आंसर इससे ही पूछते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले ये बताइए कि आप किस देश में रहते हैं?
Indian,
India में। इंडिया का कैपिटल कहाँ है?
New Delhi,
New Delhi. India का करेंसी क्या है?
Indian rupees.
Indian rupees. अच्छा, ये छोड़िए कि इस आ, मतलब कि टोटल कितना कंटिनेंट है?
Continent seven.
हाँ, Seven continent. क्या आपको उसका नाम पता है? तो नाम बताइए एक एक करके।
Asia, Africa, Europe, South America, North America, Australia, Antarctica.
अच्छा ठीक है। तो आप किस कंटिनेंट में रहते हैं?
Asian,
Asia में रहते हैं। और सबसे बड़ा कंटिनेंट Asia ही है।
Asia.
चलिए बहुत अच्छा। अगर ये नॉलेज इसके लिए अगर है और आपको इस ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है, पूरे दो पेज का क्वेश्चन है, इससे पूछने जा रहे हैं। तो एक एक करके सबसे पहले अब इससे पूछते हैं कुछ ऐसे कंट्री और उसका कैपिटल, ठीक है। तो सबसे पहले ये बताइए कि इंडिया का कैपिटल तो आप बता चुके हैं, Pakistan का कैपिटल कहाँ है?
Islamabad.
Islamabad. आ, Nepal का कैपिटल कहाँ है?
Nepal का काठमांडू,
हम्म काठमांडू। श्रीलंका का कैपिटल कहाँ है?
कोलंबो,
जर्मनी का कैपिटल कहाँ है?
Berlin,
Berlin. Japan का Tokyo.
Tokyo.
China का बीजिंग।
China का बीजिंग।
ये बताइए कि टोटल कितना हम लोग ये इंडिया का टोटल नेबरिंग कंट्री कितना है?
नाइन।
नाइन। उसका नाम टोटल कितना कंट्री? हाँ नाम बताइए तो।
नाइन
हाँ
India, Pakistan, Afghanistan, Maldives, Myanmar और
हम्म हम्म और सोच के आराम से, हेजिटेट नहीं होना है, तो एक एक करके ध्यान से बोलिए।
Pakistan, Afghanistan, Nepal और Bhutan, Sri Lanka, Bangladesh, China, Maldives, Myanmar, Sri Lanka.
वाह, बहुत अच्छा। चलिए इंडिया में रहते हैं, इंडिया के कुछ ऐसे स्टेट है जिसका आपको कैपिटल बताना है। तो सबसे पहले कर्नाटका का,
Bengaluru.
Kerala का,
Kerala का तिरुवनंतपुरम,
तेलंगाना का,
तेलंगाना का हैदराबाद, पटना, रांची, कोलकाता,
बिहार का, झारखंड का, वेस्ट बंगाल, राजस्थान का, जयपुर।
जयपुर।
मतलब ये टोटल कितना स्टेट है इंडिया में?
Twenty eight.
अट्ठाईस है। तो टोटल अट्ठाईस का स्टेट का नाम या, कैपिटल याद है आपको?
हाँ।
तो एक एक करके सारे कैपिटल नहीं पूछ सकते, ये वीडियो लंबा हो जाएगा, इसीलिए कुछ ऐसे क्वेश्चन को हम लोग रखे हैं। तो ठीक है, नेक्स्ट हम लोग का है कि आप यहां से, अच्छा यूनियन टेरिटरीज के बारे में आप जानते हैं? कितना यूनियन टेरिटरीज है?
एट।
एट यूनियन टेरिटरीज है। अभी चूंकि नाइन हो चुका है और अभी इसके हिसाब से एट ही कह सकते हैं, क्योंकि ये जिस समय ये याद की थी उस समय एट था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। अब बात करते हैं हम लोग क्या, इसके बाद हम लोग कुछ मैथ का सवाल इससे पूछते हैं। तो एक एक करके सब मैथ का सवाल, क्या तुमको एडिशन आता है?
हाँ।
तो चलो एडिशन दो, मार्कर दो, थोड़ा सा एडिशन बनाओ। तो ये है एडिशन, ठीक है। तो आपको बनाना है एडिशन, एडिशन बनाना है। फिर से ध्यान से, हेजिटेट नहीं होकर के, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम कैमरा के सामने फेस करना सबके लिए थोड़ा सा ये होता है। तो वाह, ठीक है, बहुत अच्छा। अब चलिए आपसे हम पूछते हैं सब्ट्रैक्शन के बारे में। क्या सब्ट्रैक्शन आपको आता है क्या?
हाँ।
तो सब्ट्रैक्ट करके दिखाइए इसको। तो नेक्स्ट लेवल पे जाते हैं और इससे एक मल्टीप्लाई बनवाते हैं और देखते हैं मल्टीप्लाई इसको आता है कि नहीं। ठीक है, ठीक है, मल्टीप्लाई, वाह बहुत अच्छा, इतना फास्ट मल्टीप्लाई बनाई है। तो चलो थोड़ा सा एक स्टेप और आगे बढ़ते हुए और बढ़ते हैं, उसके बाद हम इससे डिवाइड पूछते हैं। ठीक है, वाह बहुत अच्छा, ये नहीं कटता है तो यहाँ पे लगाते हैं जीरो ना, बहुत अच्छा सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब इससे एक सवाल पूछते हैं जो कि इसके लेवल के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, x का मान निकालना, ठीक है ठीक है। Three plus two plus x equal to nine, तुम x का मान निकाल सकती है? चलो निकालो तो, इसको अच्छा से लिखो, ठीक है, हाँ ठीक है, लेकिन अच्छा से लिखो, बड़ा सा, ठीक है, हाँ, ताकि बोर्ड में कैमरा में दिखे। वाह बहुत अच्छा, ठीक है। देखिए ये x का भी मान निकाल चुकी है, इसका मतलब ये कि इसको सिर्फ जीके से मतलब सोशल साइंस से ही रिलेटेड नहीं कुछ पता है और बहुत कुछ पता है, तो यहां से हम देख सकते हैं कि इसको मैथ से भी रिलेटेड बहुत कुछ पता है। एक और x का मान निकालना है आपको, x का वैल्यू निकालना है, चलो बताओ तो इसको क्या कैसे निकालेंगे। X equal to one, वाह बहुत अच्छा। देखिए x को इसका भी मान निकाल चुकी है ये। अब कुछ अदर सवाल पूछते हैं, मतलब दूसरा सवाल पूछते हैं, इसको मैथ में शेप के बारे में पूछते हैं। क्या तुम्हारे डिफरेंट डिफरेंट शेप के बारे में अगर डिफरेंट डिफरेंट शेप दे दिया जाए या फिर उसके बारे में नाम दे दिया जाए तो क्या शेप बना सकती है? चलो तो ठीक है, एक शेप देते हैं हेक्सागोन। हेक्सागोन का शेप बनाना है तुमको, ठीक है, हेक्सागोन का शेप यहाँ पे बनाना है, ठीक, बहुत अच्छा। इसको थोड़ा अच्छा से इसको बड़ा कर दो ताकि वो वीडियो में अच्छा से दिख सके, ठीक है, बड़ा सा बनाओ फिर अच्छा से बनेगा। सही था ये तुम्हारा, लेकिन फिर से फ्रेश से बना दो, ठीक है, बड़ा सा, हाँ ये हो गया हेक्सागोन। ट्रायंगल का,
Triangle,
हाँ ट्रायंगल का, रेक्टेंगल, नीचे नीचे बनाओ, रहने दो उसको, नीचे बनाओ, रेक्टेंगल, स्क्वायर, हाँ,
square,
ठीक है, सर्कल, स्फीयर, वाह बहुत अच्छा, ये टोटल डिफरेंट शेप ये बता चुकी है। अब देखिए थोड़ा सा कुछ ऐसा क्वेश्चन, अब तो क्वेश्चन बचा नहीं है, इससे इतना ही एक्सपेक्ट करते हैं, इस वीडियो में इतना ही इससे पूछते हैं, वीडियो लंबा नहीं हो जाए। इसके बाद फिर कुछ दिन के बाद इससे फिर दोबारा सवाल ही पूछने जाएंगे, इस पे फिर एक वीडियो बनाएंगे कि और भी इसको क्या क्या पता है, ठीक है। और अभी तक ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो ये वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने रिलेटिव्स में, अपने जूनियर को जरूर दिखाएं कि इस छोटी सी बच्ची इस कोरोना काल में विदाउट गोइंग एनी स्कूल, किसी स्कूल में नहीं, अभी अगर इससे पूछ लिया जाए कि तुम कौन क्लास में पढ़ती है तो इसको ये भी नहीं पता है कि क्लास क्या होता है, क्योंकि इस ग्रोइंग एज में, जिस एज में इसको एडमिशन लेना था उसी समय से कोरोना आ गया और इस कोरोना के बाद लॉकडाउन होने के बाद कोई स्कूल, कोई इंस्टीट्यूट या कोई भी ट्यूशन क्लासेस नहीं चला। तो इससे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि घर में रह करके अच्छे से अगर आ, समय को यूटिलाइज करके अपने छोटे छोटे बच्चे पर ध्यान दें तो वह बहुत कुछ सीख सकता है, ठीक है। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव और आपकी दिमाग की बत्ती को जला दिया हो तो एक बार इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। तब तक के लिए जय हिंद। तुम भी बोल दो कि।